ये हैं वो जो कहती हैं कि चिटियां कलाईयां वे जन्म 11 अगस सन 1985 में हुआ एक टेलिविजिन होस्स से मॉडलिंग की तरफ ये बढ़ी है और फेर बन गई ये जबर्द स्टार बॉलिवोड में देखते हैं ये पूरी दास्ता जैकलिन का जन्म मना मा बहरेन में हुआ था इनके पता एलरोई श्रिलंका से आये थे और मा किम मलेशिया से इनके नाना जी आये थे कैनेड़ा से और वगर पीछे जाते हैं तो रिष्टा निकलता है गोवा से इनके पता दरसल श्रिलंका में एक म्यूजीशन थे असी के दशक में ये बहरेन की तरफ निकल गए श्रिलंका के राजनितिक हालातों को देखते हुए ये फैसला इनों ने किया एलरोई जब बहरेन पहुँचे तो वहाँ पे इनकी मुलाकात हुई एक एयर होस्टेस से ज इन्होंने टेलिविजिन शोउस्ट करने शुरू किये शुरुवाती पढ़ाई भी बहरेन में हुई और आगे जाकर इन्होंने मास कम्यूनिकेशन की डिग्री ली युनिवर्सिटी ऑफ सिद्नी औस्ट्रेलिया से कुछ वक्ष तक ये श्रीलंका में भी बताओ टेलिवि पूवी स्टार बनना चाहती थी पर मामला जमा अब बॉलिवुड में सन 2006 में इन्होंने मिस्ट युनिवर्स श्रीलंका पैजन्ट जीता और श्रीलंका को रेप्रेजन किया वर्ल्ड मिस्ट युनिवर्स 2006 में बस यी मॉडलिंग के बाद फिल्मों में आना जरा आसान हो जाता है सन 2009 में मॉडलिंग के सिलसले में ही ये हिंदुस्तान आई और मशुरू मारुफ थेटर डिरेक्टर बैरी जॉन के साथ एक्टिंग की जरा ट्रेनिंग लिग और फिर सन 2009 में सुझे घोश की अलादन फिल्म के लिए इन्हें सिलेक्ट किया गया इनके हीरो थे रितेश देश्मौ इन्हें आईपा अवार्ड पर स्टार डेब्यू अब दे यर फीमेल के लिए भी नॉमिनिट किया गया था अपने परिवार को ये बहुत मिस करती रही और कुछ लोगों के साथ इनके नाम भी जुड़े बॉलिवर्ड में खास सौर्ट पर साजिद खान के साथ इनके रिष्टों की अफाएं जरूर उड़ी पर वो रिष्टे कभी सामने नजर नहीं आए 2010 में ये हाउसफुल में नजर आई और 2011 में मुर्डर टू में बस जी इन्होंने धीरे धीरे लोगों के दिल जीतने शुरू किये और 2014 तक पहुंचते पहुंचते ये बन गई सल्मान खान की पिक्चर किक की हेरोईन यकीनन बहुत एकम समय में जैकनिक फर्नांडिस ने अपने खुबसूर्ती और अभीने से लोगों के दिलों में जगा बना ली है हर तरहां के पोशाक ये पहनने को तैयार है जरा से भी शर्माती नहीं सीन्स चाहिक कैसे भी हो कॉमेडी, एरोटिक, रोमैंटिक या फिर एमोशनल महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्ताने जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री